हेलो गाइस, अस्सलाम वालेकुम, welcome to Asmaa's cooking fever. आज मैं बना रही हूँ बच्चों के लिए ब्रेकफास्ट tiffan box recipe, यानी कि रेनबो इडली, जो बच्चों को बहुत ही अट्रैक्टिव और बहुत ही इंटरेस्टिंग लगेगा खाने में और वो बहुत ही खुश भी हो जाएँगे। इसे बनाने के लिए मैंने रात को बैटर बना लिया था। मैंने इसमें दो कप चावल और हाफ कप उड़द की दाल ऐड किया है और थोड़ा सा राइस ऐड करके मैंने इस तरह से बैटर को रख दिया था रात भर के लिए फर्मेंट होने के लिए। अब मैं यहाँ पर चार बाउल में सारा बैटर इस तरह से रख रही हूँ। अब मैं इसमें फूड कलर ऐड करूँगी। मैंने यहाँ पर ऑरेंज रेड कलर ऐड किया है। आप चाहो तो कोई भी डिफरेंट कलर का भी ऐड कर सकते हो, जैसे कि ब्लू, ग्रीन या फिर आपको कोई भी कलर अवेलेबल हो तो आप इसमें ऐड कर सकते हो। जो बच्चों को इंटरेस्टिंग लगेगा, पता है कि फूड कलर बच्चों के लिए उतना सेफ नहीं है, बट कभी-कभी बच्चों को इंटरेस्टिंग बनाने के लिए, ब्रेकफास्ट को इंटरेस्टिंग बनाने के लिए आपको कुछ ना कुछ ट्राई करना ही पड़ता है। अगर आप फूड कलर ऐड नहीं करना चाहते हो तो आप फूड कलर की जगह पर यहाँ पर आप पालक को भी पीस कर इसका प्योरे बनाकर इस तरह से इसमें ऐड कर सकते हो। अब मेरे पास येलो कलर अवेलेबल था तो मैंने इसमें इस तरह से ऐड कर लिया। मैंने चावल को छः से सात घंटे के लिए भिगो लिया था दिन में। फिर मैंने रात भर के लिए जैसे ही मैंने आटा पीसा तो मैंने इसे फर्मेंट होने के लिए रख दिया ओवरनाइट के लिए। यही नहीं, मैंने यहाँ पर एक बैटर में दो रेसिपी बनाई है। जैसा कि मैंने यहाँ पर इडली बनाई, इसे मैंने थोड़ा सा गाढ़ा पीसा था, तो जब मैंने डोसा बनाया तो इसमें थोड़ा सा पानी ऐड कर लिया और इसे डोसा भी बना लिया। तो आप भी इसमें एक बैटर में दो दो रेसिपीज जैसे कि इडली और डोसा दोनों बना सकते हो इस तरह से। अब मैं इडली के मोल में इस तरह से सारे बैटर को कलरफुल अलग-अलग मैं इस तरह से रख लूँगी, जैसा कि येलो, ऑरेंज और ग्रीन जो भी है मैंने इस तरह से ऐड कर लिया है। घर पर आप भी इसको इस तरह से ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बच्चों को बहुत ज़्यादा खुशी होगी और वो बहुत ज़्यादा खुश हो जाएँगे। मेरे बच्चे तो बहुत ज़्यादा खुश हो गए थे। आप भी इसको ज़रूर घर पर ट्राई कीजिएगा और आपको कैसा लगा मुझे ज़रूर फीडबैक दीजिएगा। अब मैं इडली के बैटर को इस तरह से एक एक करते हुए रख लूँगी और मैंने यहाँ पर सारे ट्रेस को मैंने इस तरह से अरेंज कर लिया था। और दूसरी तरफ मैंने इडली के कुकर में एक गिलास पानी डालकर इस तरह से बॉईल करने के लिए उसे छोड़ दिया। जैसा ही स्टीम ऑब्जर्व होती है मैं उसमें इडली का स्टैंड रख दूँगी और इसे हाई फ्लेम में 10 मिनट के लिए मैं इसे अच्छे से पका लूँगी और मैं यहाँ पर चटनी भी पीस रही हूँ। ये पककर तैयार हो चुके हैं। आप देख सकते हैं कितने फ्लफ़ी और कितने बढ़िया बने हैं और ये बहुत ही कलरफुल भी लग रहे हैं। आप इन्हें बच्चों के लिए tiffan box में ज़रूर इसमें बनाइएगा और मुझे बताइएगा कि आपको कैसा लगा। अगर मेरी ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और Asmaa's cooking fever को देखते रहिएगा। Till then keep watching Asmaa's cooking fever. Take care, Allah Hafiz and be blessed.